पाँच साल से शीशे के बक्से में बंद लकड़ी की कुर्सी एक बार फिर चर्चा का विषय बनी हुई है। इस कुर्सी को चुनावी माहौल में भाजपा के लिए शुभ माना जाता है। यही कारण है कि पीएम मोदी की कानपुर में होने वाली रैली में भी यह कुर्सी मंच तक लाई जाने वाली है। वहीं विपक्षी नेता इस बात का मजाक बनाकर चुटकियाँ लेने में लगे हैं।
देखिए 19 अक्टूबर 2013 को पहली उत्तर प्रदेश की तत्कालीन विजय शंखनाद रैली कानपुर में हुई थी, जिसमें आप सबने उस रैली में साढ़े पाँच लाख की भीड़ की पुष्टि करी थी। मोदी जी आए थे तब वो प्रधानमंत्री नहीं थे और इसी कुर्सी पर वो बैठे थे। हमने इस कुर्सी को शुभ माना और मोदी जी की इस कुर्सी को हमने पार्टी में उनके खड़ाऊ के रूप में प्रेरणा लेने के लिए इसको पार्टी की धरोहर बना दिया। यहाँ पे हम सब कार्यकर्ता चाहते हैं कि ये खड़ाऊ के रूप में जो मोदी जी की आशीर्वाद और प्रेरणा की स्रोत ये कुर्सी जिसको हम शुभ मानते हैं, हमने कहा है कि यदि नॉर्म्स में कोई आड़े ना आ रहे हों, एसपीजी वगैरह की नॉर्म्स में कोई आड़े ना आ रहे हों और यदि संभव हो तो मोदी जी इस कुर्सी पर बैठे।